आशा है आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है विजय कुमार झा और स्वागत है आपका Commerce Magnet चैनल पे। आज हम लोग teaching aptitude के कुछ बेसिक कंसेप्ट करने वाले हैं। छः से सात क्लास में सारा का सारा teaching aptitude कवर किया जाएगा। आज फर्स्ट क्लास है जिसमें हम लोग सिर्फ बेसिक कंसेप्ट पे चर्चा करेंगे, जैसे कि nature and characteristics of teaching, objective of teaching, requirement of teaching, ये सारी चीज़ें आज हम लोग कवर करेंगे। और आने वाले क्लास में जो है ना वो बाकी के जो पार्ट है, बाकी की जो चीज़ें हैं उसको कवर किया जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि teaching होता क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि व्हाट इज़ teaching. यहाँ पे स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि teaching is considered as the act of imparting instruction to the learner in the classroom situation. यानी कि teaching मतलब क्या हो गया? Teaching मतलब हो गया कि एक इम्पार्ट करना, इंस्ट्रक्शन इम्पार्ट करना किसमें? लर्नर में। कोई जो लर्नर है वो जो सीख रहा है तो उसको जो हम सिखाते हैं, जो हम इंस्ट्रक्शन देते हैं, जो चीज़ें बताते हैं, तो वो क्या हो जाएगा? Teaching हो जाएगा, है ना। आ, उसके बाद लिखा हुआ है it is a process of teacher and learner. ये क्या है? एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है। किसके बीच में? टीचर एंड लर्नर के बीच में। In this process a teacher with his knowledge, skills and experience develop the society and upgrade it. ठीक है, तो एक टीचर क्या करता है इसमें? टीचर अपने नॉलेज से, अपने स्किल्स से, अपने एक्सपीरियंस से क्या करता है? डेवलप करता है सोसाइटी को, ठीक है, उसको अपग्रेड करने की कोशिश करता है। तो ये सारी चीज़ें क्या किसमें आ जाती है? Teaching में आ जाती है। ठीक है, एक स्मिथ जी हुए हैं, उन्होंने teaching की परिभाषा दी है कि teaching is an organised system of specific activities aimed at helping the learner to learn something, है ना। तो teaching क्या करता है? एक ऑर्गेनाइज्ड सिस्टम है, है ना, एक एक्टिविटीज है जिसका उद्देश्य क्या होता है? हेल्प करना लर्नर को सीखने में, है ना। एक जो लर्नर है जो सीख रहा है उसको सीखने में क्या करना? मदद करना, हेल्प करना, ये क्या हो गया? Teaching हो गया। ठीक है, अब आगे हम चर्चा करते हैं। आगे हम लोग nature and characteristics of teaching पे चर्चा करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, देख लीजिए, सबसे पहला क्या दिया हुआ है? Teaching facilitate learning. Teaching का जो मेन उद्देश्य क्या होता है? Teaching क्या करता है? फैसिलिटेट करता है लर्निंग को। यानी कि यदि हम कुछ चीज़ पढ़ा रहे हैं, टीच कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ क्या हो जाएगा? लर्न किया जाएगा लर्नर के द्वारा, है ना। तो teaching क्या करता है? फैसिलिटेट करता है लर्निंग को, है ना। हम टीच कर रहे हैं, कोई ना कोई क्या कर रहा है, जो लर्नर है वो क्या कर रहा है? लर्न कर रहा है। ठीक है, उसके बाद क्या है? It is a kind of interaction between teacher and students. ये क्या होता है? Teaching क्या है? मतलब पढ़ा जो रहे हैं वो teaching क्या है? इंटरेक्शन है स्टूडेंट्स और टीचर के बीच में। हम पढ़ा रहे हैं और स्टूडेंट्स क्या कर रहा है? सीख रहा है, तो दोनों के बीच में क्या हो रही है? इंटरेक्शन हो रही है, बातचीत हो रही है, इंटरेक्ट कर रहे हैं, है ना।
हम पूछ रहे हैं, वो बता रहा है, फिर वो कुछ प्रश्न पूछ रहा है, ठीक है, ठीक है, उसको हम बता रहे हैं, तो क्या हो रहा है, इंट्रैक्शन हो रहा है दोनों के बीच में, है ना। नेक्स्ट क्या है, इट प्रोवाइड्स डिजायरेबल इंफॉर्मेशन। अब ए, जो लर्नर है उसके मन में क्या होगी, कुछ ना कुछ इच्छा उत्पन्न होगी, कुछ ना कुछ क्वेश्चंस अराइज होंगे उसके माइंड में, है ना। तो उसके बाद वो पूछेगा, तो उसके बाद टीचर क्या करेंगे, उसको बताएँगे। तो ये Teaching में क्या होती है, डिजायरेबल जो इच-, जो, अ, ऐच्छिक इन्फॉर्मेशन होता है वो क्या की जाती है, प्रोवाइड की जाती है लर्नर को, है ना। ये चीज़ें हो जाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इट इन्हेंसेस नॉलेज, ऑब्वियस सी बात है, यदि Teaching की जा रही है, नई नई बातें बताई जा रही है, तो लर्नर के जो नॉलेज है ना उसमें क्या होगा, इन्हेंसमेंट होगा, बढ़ेगा नॉलेज। पहले जो जान रहा था उससे अधिक जान पाएगा, यानी कि बढ़, बढ़ रहा है, उसका ग्रोथ कर रहा है, उसकी नॉलेज जो है ना वो क्या कर रही है, ग्रोथ कर रही है। तो it enhances knowledge. It is both art and science. जब Teaching की परिभाषा देख रहे थे हम तो वहाँ पे देखे थे कि Teaching क्या करता है, इम्पार्ट करता है इंस्ट्रक्शन को, है ना। ये क्या है, एक आर्ट है, एक कला है। Teaching क्या है, Teaching is an art. किस तरह से हम पढ़ाएँगे जो लर्नर सीख पाए चीज़ों को। बहुत सारे टीचर स्टोरी सुनाते हैं, बीच बीच में पढ़ा रहे हैं, स्टोरी सुनाते हैं समझाने के लिए चीज़ों को, है ना। तो Teaching क्या है, एक कला है जिसमें, जिसके माध्यम से हम क्या करते हैं, लर्नर को बताते हैं। कोई कोई टीचर की बातें जो है ना लर्नर को काफ़ी पसंद आती है, उनकी क्लासेस काफ़ी अच्छी लगती है। क्यों अच्छी लगती है? क्योंकि वो जो टीचर पढ़ा रहे हैं ना वो काफ़ी अच्छी तरह से पढ़ा रहे हैं, उन, उनके पास Teaching की कला है ना, कैसे पढ़ाया जाता है उनको पता है। तो Teaching क्या है, एक आर्ट तो है ही, साथ में ये साइंस भी है। अच्छा, साइंस कैसे है? क्योंकि सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाया जाता है, ठीक है। पहले क्या पढ़ाएँगे, है ना, एक पूरा प्रोसेस होता है। पहले हम प्लानिंग करेंगे, उस, उसके बाद ही ऑर्गेनाइज करेंगे, है ना। पहले ऑर्गेनाइज नहीं करेंगे चीज़ों को, पहले क्या की जाती है, प्लानिंग की जाती है। पहले सब कुछ प्लान कर लेंगे कैसे क्या पढ़ाना है, उसके बाद पढ़ाएँगे, ठीक है। ये नहीं जो पहले पढ़ा लिए उसका प्लान करें, ऐसा नहीं ना होता है। तो सिस्टमेटिक है तरीका पूरा बिल्कुल बना हुआ है, तो सिस्टमेटिक है तो साइंस है। तो it is both art and science. It can be formal और इनफॉर्मल, है ना। यदि क्लासरूम में सिस्टमेटिक तरीके से बैठा करके स्टूडेंट को पढ़ाया जा रहा है तो क्या हो जाएगा, फॉर्मल हो जाएगा। इनफॉर्मल भी हो सकता है, है ना। इनफॉर्मल हम कह सकते हैं जो हम इनफॉर्मली स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, अ, जैसे कि मान लीजिए आप नॉर्मली टीचर से कुछ पूछने के, सर ये बता दीजिए, सर ऐसे ही बता देते हैं, कोई फॉर्मल तरीका नहीं है, है ना। तो Teaching क्या हो सकती है, फॉर्मल भी हो सकती है और इनफॉर्मल भी हो सकती है, है ना। तो ये चीज़ें हो जाती है। It is friendly and cooperative, friendly भी होता है, है ना। फ्रेंडली तरीके से, अ, सर थोड़ा बता दीजिए ये चीज़, अ, कोऑपरेट कर दीजिए हमको इस चीज़ में। और जब हायर एजुकेशन में चले जाएँगे तो यहाँ पे फ्रेंडली और कोऑपरेटिव Teaching अधिकतर हो जाती है ना, क्योंकि यहाँ पे टीचर और स्टूडेंट्स क्या हो जाते हैं, काफ़ी सिमिलर हो जाते हैं। एक तरह से हम कह सकते हैं कि एक टीचर स्टूडेंट्स भी क्या हो चुका है, बड़ा हो चुका है ना, तो उसको हम डांट करके नहीं पढ़ा सकते हैं, उसको हम काफ़ी फ्रेंडली अप्रोच से क्या करते हैं, पढ़ाने की कोशिश करते हैं, कोऑपरेट करने की कोशिश करते हैं ना, तो ये चीज़ें हो जाती है। तो it is friendly and cooperative. It organise the learning, है ना, इस क्या करता है, लर्निंग को ऑर्गेनाइज करता है, सिस्टमेटिक तरीके से क्या करता है, ऑर्गेनाइज करता है। किस तरीके से हम बताएंगे तो लर्नर क्या कर पाएगा, लर्न कर पाएगा चीज़ों को। तो organises learning. It is dynamic and जाएगा, डायनेमिक हो जाएगा। डायनेमिक कहने का मतलब है कि ये क्या होता है, दो तरफा अप्रोच होता है। दो तरफा कहने का मतलब हम कह सकते हैं एक टीचर होता है, एक स्टूडेंट होता है ना, तो ये क्या हो जाएगा, डायनेमिक हो जाएगा ना। डायनेमिक मतलब क्या, दो तरफा, टीचर और स्टूडेंट, तो ये चीज़ें हो जाएगी। नेक्स्ट हम देखने की कोशिश करते हैं objective of teaching. Objective of teaching to bring positive change, है ना। सबसे पहला क्या है, पॉजिटिव चेंज। अच्छा, क्यों पढ़ा रहे हैं, teaching हो क्यों रही है, एक समाज में एक पॉजिटिव चेंज लाने के लिए, है ना, एक सही तरीके से परिवर्तन लाने के लिए। तो ब्रिंग पॉजिटिव चेंज, सकारात्मक परिवर्तन। दूसरा है develop learning and social skill. पढ़ा रहे हैं तो क्या होगा, सोशल स्किल बढ़ेगी, लर्निंग करके डेवलप होगा स्टूडेंट, है ना, तो वो डेवलप हो रहा है, प्लस उसकी सोशल स्किल बढ़ रही है, तो ये सारी चीज़ें इसके objective में आ जाएंगे। To help students acquire knowledge, third point क्या है, हेल्प करेंगे स्टूडेंट्स को नॉलेज एक्वायर करने में, चीज़ों को सीखने में, नई नई नॉलेज क्या करने में, एक्वायर करने में क्या कर, करते हैं टीचर, हेल्प करते हैं, है ना, to help students acquire knowledge. Fourth point क्या है, to shape character and behaviour of students, ठीक है, टू शेप क्या कर, किया जाएगा, character and behaviour of student. यहाँ पे एक स्टूडेंट्स की कैरेक्टर को, बिहेवियर को शेप किया जाएगा, एक शेप दिया जाएगा, है ना, यानी कि वो भटके ना, वो कहीं और भटक, मतलब अपने पथ से भटक ना जाए, अपने रास्ते से भटक ना जाए, तो उन उसके व्यवहार को एक नया शेप दिया जाता है, नया आकार दिया जाता है। फोस्टर इंडिपेंडेंस, फोस्टर इंडिपेंडेंस मतलब क्या होता है, टीचर हेल्प करते हैं स्टूडेंट्स को स्ट्रांग बनने में, इंडिपेंडेंट बनने में। वो क्या करेंगे, हेल्प करेंगे ताकि स्टूडेंट्स क्या बने, इंडिपेंडेंट बने। नेक्स्ट क्या है, टू मोटिवेट स्टूडेंट्स। यहाँ पे क्या किया जाएगा, स्टूडेंट्स को मोटिवेट करने की कोशिश की जाएगी, है ना, यहाँ पे मोटिवेट की जाएगी कि पढ़ने के लिए। मान लीजिए स्टूडेंट्स मोटिवेट नहीं अंदर से, उसको पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, तो स्टूडेंट टीचर क्या की करेंगे, स्टूडेंट को मोटिवेट करेंगे अलग अलग तरीक़ों से। एक तो इंटरनल मोटिवेशन होता है जो स्टूडेंट के खुद अंदर में जागृत होगा, और दूसरा टीचर मोटिवेट करेंगे एक्सटर्नल मोटिवेशन, है ना। तो वो चीज़ें बार बार टीचर जो है ना वो क्या करते हैं, इनकरेज करते रहते हैं स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए। That is called motivate students. Next है टू नर्चर क्रिएटिव थिंकिंग, है ना।
क्रिएटिव, कुछ क्रिएटिव करने के लिए स्टूडेंट्स को हमेशा इनकरेज किया जाएगा तो कुछ क्रिएटिव करो, कुछ अलग सोचो, कोई भी प्रॉब्लम हो उसको सॉल्व करने के लिए कुछ अलग तरीका जो है ना ईजाद करो। नर्चर क्रिएटिव थिंकिंग, हमेशा टीचर चाहते रहते हैं कि स्टूडेंट्स क्या करें, कुछ क्रिएटिव करें। उसके बाद बातें आ जाती है, कुछ कुछ रिक्वायरमेंट है Teaching की, कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट है, है ना। सबसे पहला है टीचर। अच्छा, Teaching में टीचर तो होना ही चाहिए, है ना, बिना टीचर का Teaching कैसे होगा। तो the teacher, the teacher is an innovator of information and knowledge, he is the creator and transmitter of knowledge. सबसे पहले क्या हो जाएँगे, टीचर हो जाएँगे, जो कि इनोवेटर हो, होते हैं किसके, इंफॉर्मेशन के, नॉलेज के, है ना, जो ट्रांसमिट करेंगे नॉलेज को किसमें, स्टूडेंट्स में। दूसरा होगा लर्नर, यानी कि स्टूडेंट, है ना, तो जब लर्नर नहीं रहेगा तो सीखेगा कौन, तो दूसरा लर्नर, ये इंपॉर्टेंट हो जाएँगे। तो learner is a dependent one and immature, वो डिपेंडेंट है किस पे, टीचर पे। टीचर बताएगा, टीचर बताएँगे तो लर्नर क्या करेगा, सीखेगा चीज़ों को ना। तो टीचर क्या होते हैं, मैच्योर पर्सनैलिटी होते हैं, और लर्नर क्या होते हैं, लेस मैच्योर पर्सनैलिटी होती है ना, इमैच्योर यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लर्नर क्या हो जाएगा, इमैच्योर पर्सनैलिटी, और he has to cooperate in the teaching learning process with the teacher and try to get as much information and knowledge possible from him. वो लर्नर को कोशिश करनी चाहिए कि अधिक से अधिक क्या करें, हम सीख लें टीचर से। टीचर जब पढ़ा रहे हैं तो हम, ए, लर्नर की कोशिश ये होनी चाहिए कि अधिक से अधिक हम नॉलेज क्या करें, वो गेन कर लें टीचर से, है ना। तो ये चीज़ें हो जाती है। तीसरी सब्जेक्ट, हम किस टॉपिक पे पढ़ा रहे हैं, है ना, वो भी क्या हो जाएगा, बेसिक रिक्वायरमेंट में आ जाएगा। Subject main concern in the whole endeavour of teaching and learning process. अब टॉपिक ही नहीं रहा तो पढ़ाएँगे कैसे, तो सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, बेसिक रिक्वायरमेंट में आ जाएगा। लास्ट है the environment. The teacher as such create such environment and nurture the learner in that environment, है ना। टीचर क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं एनवायरनमेंट को, है ना, और लर्नर क्या करता है, उस एनवायरनमेंट में चीज़ों को सीखता है। तो एनवायरनमेंट सही होना चाहिए, एनवायरनमेंट अच्छी होगी तो लर्नर क्या कर पाएँगे, चीज़ों को और अच्छे तरीके से सीख पाएँगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हो जाएगी। ओके।